हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छा हूंगे तो आज बनाते हैं जन्मास्टमी स्पेसल पेड़े बहुत यह असान तरीके से कम चीज़ों के साथ बनके यह त्यार होगा तो पूरा वीडियो देखेगा और वीडियो पसंद आए त चलिए फटा फट से इसे बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले गैस पे चड़ा देंगे एक कढ़ाई या फिर पैन और इस पे हम डाल देंगे बस एक चमसे देसी गी तो यहां पे देसी गी मैंने डाल दिया है अब इसमें हमने डालना है दो कप से मिल्क पाउडर दो आप लिए हैं अब इसको हमने बूनना है बिल्कुल स्लो अज पे दीरे दीरे ही इसे बूनिंगे अगर तेज आंज पे आप इसे बूनएंगे तो ये जल जाएगा नीचे से लगने लगेगा इसीलिए थिरे धीरे थीरे सलोवाँ पे ही बूनना है व जैसे जैसे यह भूनते जाएगा इसका color एकदम change होता जाएगा तो देखे इस तरीके से हम इसे slow watch पे भून लेते हैं अभी यहाँ पे इसको भूनते वे 5-6 मिनट हुए है और देखे इसका हलका सा color change होने लगा है तो इसी तरीके से slow watch पे ही हम इसे भून लेते हैं तो अब देखे 10 मिनट हो गया है इसको भूनते वे देखे color भी थोड़ा सा change हो गया है और इसमें थोड़ी-थोड़ी सी जैसे जैसे बूनते जाएगा ना हलकी-छलकी सी गुठलियां पड़ती है तो इसे भी हमने तोड़ते रहना है और एकदम लगातार चलाते रहना है छोड़न नहीं है बिल्कुल भी क्योंकि ये बहुत जल्दी से नीचे लग जाता है जलने लगता है गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो ही रखना है और इसको देखिए हमने इस तना भून लेना है बिल्कुल इसका कलर एकदम ब्राउन हो जाए तब तक हमने भून लेना है तो अब यहां प बुर्ण बहुत अच्छा आगे हैं और सारी गुठलियों को मैं इस तरीक से बढ़िया से तोड लूंगी से और अब यहां कैस का फ्लेम तो ओफ ही है और इसे बढ़िया से तोड़ने के बाद हमने इसमें डाल देना है दूद तो पहले इस तरीक से अच्छे से हमने बरावर कर लेना है बहुत टेस्टी पेड़े बन के तयार होंगे बिलकुल इसी तरीके से आप एक बाद जरूर से ट्राइ की जगा और बनाने में तो ये बिलकुल असान है तो देखिए यहां मैंने इसमें सारे जो गुठलियां है बड़िया से तोड़ ली है बड़िया से बराबर क दालना है देखिए मैंने यहां पे एक चुथाई कप से भी कम दूद लिया है और यह मैंने यहां पे डाल दिया दूद गरम ही है ठंडा दूद नहीं है इसको डाल देना है और अच्छे से मिला देना है इसे मिक्स कर देना है तो यहां पे दूद डालने के पाद एक चम मस को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा तो यहां पे देखे अच्छे से यह मिस हो गया है अब इसमें हमने डाल देना है मीठा तो मीठे के लिए मैं इसमें जैगरी पाउडर डाल रही हूं आप यहां पे इसमें चीनी भी डाल सकते हैं चीनी को हलका सब मिक्सी में पीस के आप डाल सकते हैं मैंने यहां पे गुडवाला पाउडर डाला है अच्छे से से मिक्स करेंगे और इसको न जब यह हलका ग तो आप इसे गुण डालने के बाद हल्का सा गरम कर लीजेगा ताकि अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए और बढ़िया से यह बाइंड हो जाए तो देखें यहां पर सारी चीजें बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है अभी हम क्या करते हैं इसको हल्का सा थंडा होने देते हैं तो प्लेट में इस तरीके से मैंने निकाल लिया और जब यह हल्का गुनगुना सा रहेगा तब ही हमने इसको इस तरीके से मसल देना है बढ़िया चिकना कर लेना है इसको इस तरीके से अगर मसलेंगे ना तीन-चार मिनट के लिए इस तरीके से करेंगे तो यह अच्छे स बढ़िया स्मूध हो जाएगा और इस तरीके से डू जैसा हो जाएगा तो अब यह पढ़िया से हमारे पेड़े बनाने के लिए रेडी हो चुका है तो अब छोटे-छोटे पेड़े हम इसके बना के तयार कर लेंगे आप कैसे भी से सेब दे सकते हैं कोल-कोल थोड़ा सा ल जैसे बना के त्राइग कीजिएका कम चीजों के साथ और जट पड बनके भी तयार होता है तो इसी तरह के से हम क्या करते हैं सारे पेड़े बनाके तयार कर लेते हैं तो अब यहाँ पर थोड़ा सा मनने यह मिल्क पाौडर ले लिया है इस तरीके से आप चाहें तो इस तरीके से इसको मिल्क पोडर में भी कोट कर सकते हैं या फिर ऐसे भी रख सकते हैं तो जैसे भी आप को पसंदो यह आप करतीज़ तो देखे इस तरीके से मनेज़ को हलका सा मिल्क पाउडर में कोट कर दिया है ये और भी ज्यादा अच्छा लगता है देखने में तो यहाँ देखिए इस तरीके से आप बना के से हलका सा उपर से गानिश कर सकते हैं तो जैसे भी आपको पसंदो वैसे आप इन्हें रख सकते हैं तो यहां पे हमारे बहुत टेस्टी से पेड़े बनके तयार हो गए हैं तो आप भी इसे बना के जरूर से ट्राइ कीजेगा और वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा चैन को जनमास्टमी की बहुत-बहुत सुबकामना है तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ तब तक के लिए और वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धहनेवाद